Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team and आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स, आज हम उसी को कंटिन्यू करने वाले हैं और ये है पार्ट टू। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, how has the terror been personified by the by Douglas. तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कैसे और किस तरह से टेरर यानी भय को डगलस के द्वारा पर्सोनिफाई यानी मानवीकृत किया गया है। तो डगलस जो है वो अपने भय पर विजय हासिल कर लिए थे, इसके बावजूद भी उनके अंदर भय की कुछ मात्रा बची हुई थी। जब वो पानी के बीचों बीच चले जाते हैं तो उनका जो भय है वो फिर से उभर करके सामने आ जाता है और उसके बाद वो टेरर को एक मॉन्स्टर की भांति, एक दानव की भांति वो पर्सोनिफाई करते हैं, मानवीकृत करते हैं। तो हमारा जो आंसर होगा इस तरह से होगा, though Douglas was perfectly geared up as a swimmer, little fear still remained with him. He personified the terror as some king of monster trying to scare the life out of him. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. Our next question is, what was the touch of reason that came in the midst of terror? Did he succeed? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि टेरर के बीच में, टेरर के बीच में टच ऑफ रीजन यानी तर्क का स्पर्श, तो ये जो है ये क्या चीज़ है? तो टेरर के बीच में ये वो है कि जब, अ, डगलस जो है जब वो पानी के अंदर जा रहे थे, उनके अंदर जो भय था, तो भय के बीच वो तर्क लगाते हैं कि वो जैसे ही नीचे जाएंगे वो अपनी फीट से एक स्प्रिंग की भांति उछाल मारेंगे और वो जो है नीचे, अ, मीन्स ऊपर वो आ जाएंगे और इस तरह से वो डूबने से बच जाएंगे। वो उन्होंने ऐसा तर्क लगाया था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और वो अंत में क्या हो जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं और वो उस पानी से निकलने में असमर्थ हो जाते हैं, यानी वो सक्सेस नहीं होते हैं, वो सफल नहीं होते हैं। तो हमारा जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा, the touch of reason was that he would give a great spring towards as soon as his feet hit the bottom of the pool. No, it did not succeed, succeed as he could not reach the surface of water but kept floating inside the water itself. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was the crofter so talkative and friendly with the peddler? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो क्राफ्टर है, ओल्ड क्राफ्टर है, वो इतने, अ, पेडलर के साथ इतने टॉकेटिव, इतना बातचीत करने वाला और इतना फ्रेंडली व्यवहार क्यों करता है? तो इसका रीज़न ये है कि वो अपने अकेलेपन को, अपने लोनलीनेस को वो दूर करना चाहते थे, क्योंकि उनके घर में कोई फैमिली मेम्बर्स थे नहीं और उसे भी चाहिए था कोई इंसान जिससे वो अच्छे से बातचीत करे, जिससे वो फ्रेंडली व्यवहार करे। और इसीलिए जब पेडलर मिल जाता है तो वो क्या करता है, उनके साथ वो फ्रेंडली व्यवहार करता है, अच्छे से बातचीत करता है, उनको खाने के लिए कुछ कुछ चीज़ें वो देता है। तो हमारा जो आंसर होगा इस तरह से होगा, the crofter was a lonely person, he was very happy to talk to peddler to be away from his loneliness. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. What doubts did Adela have about the peddler? Peddler के बारे में एडला को कौन-कौन से डाउट्स थे, कौन-कौन से संदेह थे? तो जब एडला शुरू में जब देखती है तो पेडलर जो है काफ़ी डरा हुआ रहता है और उसके जो कपड़े रहते हैं फटे पुराने, तो इन सारी चीज़ों को वो देखती है तो उनको ऐसा लगता है कि ये तो एजुकेटेड नहीं है, यानी ये अनएजुकेटेड है। अब उसके बाद वो काफ़ी डरे हुए थे तो उसे वो देखती है तो उसे लगता है कि ये या तो जेल से भाग के आया है या फिर ये चोरी करके आया है। तो ये सारे उनको डाउट्स थे। तो हमारा जो आंसर होगा इस तरह से होगा, Adela doubted peddler's outlook, appearance and behaviour. Also he did not seem to have been an educated man. It seem to her that he had stolen something और हैड एस्केप्ड फ्रॉम जेल। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. What kind of life did the peddler live and why? या फिर इसी क्वेश्चन को ऐसा भी पूछा जा सकता है, who was peddler, what did he sell and how did he make them? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो पेडलर है वो कौन था और वो क्या बेचता था और वो चीज़ों को कैसे बनाता था। तो पेडलर एक गरीब इंसान था, वो फटे पुराने चिथड़े जो भी कपड़े हैं उसे वो पहनता था, है ना। और इसके अलावा वो क्या बेचता था, वो Rattrap बेचा करता था, यानी चूहेदानी बेचता था। और वो कैसे बनाता था, वो तार से उसे बनाता था और इसके लिए वो छोटी-मोटी चोरी करता था, माँगता था। लेकिन उसकी जो ब-, उसके द्वारा बनाए गए जो Rattrap है, चूहेदानी है, उन सारी चीज़ों से उनका भरण पोषण नहीं होता था, इसलिए वो भीख भी मांगा करता था। तो ये सारी चीज़ें थी पेडलर के बारे में। तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से आप लिख सकते हैं, Peddler was a poor man. The, the peddler sold the Rattrap of wire. He made them himself. Okay, himself. He got the materials by begging it in the stores or at big farms, but even after doing he didn't earn much, so he resorted to both begging and theft. It kept his body and soul together. He didn't want to live his life in sad and monotonous way. तो इस तरह से वो छोटी-मोटी चोरी करता था, माँगता था, भीख भी माँगता था और इस तरह से वो अपना भरण पोषण करता था। तो ये था peddler. Now let's see the next question. Draw a character sketch of the peddler justifying the sympathy he generates among the readers. यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये लंबा क्वेश्चन है और इस तरह के जब क्वेश्चंस आते हैं तो ये क्वेश्चंस आपके 6 नंबर के आते हैं और इसमें आपको कितने वर्ड्स में आंसर देने होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस में आपको 80 वर्ड्स के आसपास आपको आंसर्स देने होते हैं। तो आपको डिसाइड करना है कि आपके जो दिए गए आंसर्स है वो 80 वर्ड्स के आसपास ही रहे, ना इससे बहुत ज़्यादा होना चाहिए ना इससे बहुत कम होना चाहिए।
और आप जो है अपने शब्दों को गिनिए कि आप कितने वर्ड्स लिखते हैं। जैसे आप एक लाइन में कितने वर्ड्स लिख सकते हैं उसे आप देखिए। जैसे ये आंसर है आपका, और ऐसे आंसर में आप जैसे कि काउंट करिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, लगभग 10 वर्ड्स के आसपास है एक लाइन में 10 वर्ड्स। तो आप जो है लगभग 8 लाइन लिखेंगे तो ये आपका आंसर रहेगा। ये ऐसे ही आप जो है जब एग्जाम में जब आप आंसर लिखेंगे तो आप काउंट करिएगा कि आपके जो लिखे गए वर्ड्स है वो कितने हो रहे हैं, लगभग कितने हो रहे हैं, तो उसी के आसपास आप जो है काउंट करके आप लिखिए। और लिखते समय ये भी ध्यान रखिए कि आप जो है पैराग्राफ चेंज कर करके लिखिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिले। हालांकि यहाँ पे पैराग्राफ चेंज नहीं हुआ है, लेकिन आप पैराग्राफ चेंज करके लिखिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और पैराग्राफ कैसे चेंज करना है, जैसे आपने यहाँ से लिखना स्टार्ट किया है तो ये आपका पहला पैराग्राफ हो गया, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो पैराग्राफ जैसे आप लिखेंगे तो इसके जस्ट सिद्ध में ही यहाँ से आप लिखना स्टार्ट करेंगे, फिर ऐसे आप लिखते जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ें आप समझ लीजिए कि आप पैराग्राफ कैसे चेंज करेंगे, ठीक है। यहाँ से आप यहाँ तक ऐसे लिखेंगे। तो फर्स्ट आपका जो रहेगा शुरुआती वो बीच से स्टार्ट होगा और यहाँ से आपने पूरा लिख लिया। उसके बाद जब दूसरा पैराग्राफ लिखेंगे तो इसके जस्ट सिद्ध से ही यहाँ से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद फिर आपको यहाँ से फिर से लिखना है। तो ये इस तरह से आपका रहेगा और ये फर्स्ट लाइन में आपको पैराग्राफ बीच से ही लिखना होगा। तो हमारा जो क्वेश्चन है उसे स्टार्ट करते हैं। हमारा जो क्वेश्चन ये है कि पेडलर जो है वो कैसे और किस तरह से अंत में रीडर्स के बीच में सिंपथी कैसे वो जो है, अ, जनरेट करता है, यानी लोग उनके पे उन पे दया करें, तो वो कैसे जनरेट करता है। तो वो जो है शुरू में तो एक चोर था, वो चोरी छोटी मोटी चोरी करता था, दुनिया वालों के बारे में तरह तरह की बातें सोचा करता था। क्यों वो सोचता था कि दुनिया वाले जो है वो Rattrap में चूहे की तरह फंसते जा रहे हैं, यानी वो उनका कहना ये था कि जैसे Rattrap में कुछ कुछ चीज़ें रखी जाती है, जैसे टमाटर रख दिए या कुछ कुछ खाने की ची-, खाने पीने की चीज़ें रख देते हैं, तो जो चूहा होता है ना, वो चूहा क्या करता है, उस चीज़ को देख करके उस, उसकी चीज, उस चीज़ के लालच में आकर के वो Rattrap में घुसता है और घुसने के बाद जो Rattrap का दरवाज़ा है वो ऑटोमेटिक बंद हो जाता है और इस तरह से चूहा जो है उस Rattrap में फंस जाता है। वैसे ही ये जो संसार है उसे वो कहता है कि ये पूरी जो ये जो पूरा संसार है ना, दुनिया है, ये Rattrap की तरह है जिसमें जो यहाँ के इंसान है वो लालच में आकर कुछ ऐसी चीज़ें करता है जिसके बाद वो इस दुनिया रूपी Rattrap में फंस जाता है। और ऐसे ही ये भी करता है, ये भी चोरी करता है, छोटी मोटी चोरी करता है, और जो इसको शरण देता है, जो क्रॉफ्टर है वो उसको शरण देता है, उसको खिलाता पिलाता है, उसके यहाँ ही वो ये चोरी कर, भी कर देता है। लेकिन अंत में ये अपनी गलती को सुधारता है। क्यों? जब एडला जब उसको सम्मान देती है, जब वो उसको एक कैप्टन की तरह वो जब सम्मान सम्मानित होता है, तब उसके अंदर की जो मानवता है वो जागृत हो जाती है और वो अपनी गलती को सुधारता है। और अंत में वो एक चिट्ठी लिखता है, एक चिट्ठी लिखता है, चिट्ठी में वो सारी चीज़ें बताता है, एक Rattrap वो छोड़ करके जाता है।
और जो 30 क्रोनर जिसकी उसने चोरी की थी उसको वो छोड़ करके जाता है। तो इस तरह से वो जो है रीडर्स के बीच में सिंपैथी जनरेट कर लेता है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। और ऐसे ही आपको क्वेश्चंस के आंसर्स को अच्छे से समझने हैं ताकि आप बहुत अच्छे से लिख सके। और जो मैंने बताया है वैसे ही आपको लिखना है, 80 वर्ड्स के आसपास आपके आंसर्स रहेंगे। और पैराग्राफ चेंज कर करके लिखिए, जैसे कि यहाँ से आपने लिखना स्टार्ट किया है, जैसे कि यहाँ से, तो दूसरा जो आपका पैराग्राफ रहेगा वो यहाँ से स्टार्ट होगा इस तरह से, ठीक है। यदि बीच से स्टार्ट करते हैं, बीच से स्टार्ट करते हैं तो आपसे आपका जो है आंसर दूसरा, दूसरा जो पैराग्राफ रहेगा वो बीच से स्टार्ट होगा। तो इस तरह से यदि आप करेंगे तो आपको पूरे के पूरे नंबर्स मिलेंगे। तो ट्राई करिए कि आप कम से कम दो पैराग्राफ, तीन पैराग्राफ पे लिखने की कोशिश करिए। Now let's see the next question. Compare and contrast the character of the iron master with that of his daughter. यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो, अ, आयरन मास्टर है और उनकी बेटी एडला है, उन दोनों के कैरेक्टर में क्या क्या कॉन्ट्रास्ट था। तो जो एडला है और उनके जो पिताजी हैं यानी आयरन मास्टर है, दोनों जो है एक ही तरह के व्यवहार रखने वाले थे। क्यों? क्योंकि जब वो पैडलर को जब वो देखते हैं, आयरन मास्टर देखते हैं, तो वो उनको अपने रेजिमेंटल फ्रेंड की याद आ जाती है और वो सोचते हैं कि ये मेरा पुराना फ्रेंड है, कैप्टन है, रेजिमेंटल फ्रेंड है। और इस तरह से वो अपने घर में आमंत्रित करते हैं कि चलो मेरे घर यहाँ, मेरे यहाँ, और वहाँ पे हम क्या मनाएंगे, हम वहाँ पे एक त्यौहार यानी क्रिसमस डे मनाएंगे। तो इस तरह से वो जो है लेकर के जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो नहीं जाते हैं, पेडलर नहीं जाता है। तो एडला फिर से आती है, एडला उसे मना करके लेकर के जाती है, यानी वो दोनों का जो व्यवहार था वो लगभग सेम था। लेकिन जब बाद में पता चलता है कि ये तो कोई पेडलर है, ये तो कोई, आ, मेरा फ्रेंड नहीं है, तब आयरन मास्टर का जो व्यवहार होता है वो पूरी तरीके से एकदम चेंज हो जाता है, उनका बर्ताव पूरा चेंज हो जाता है। लेकिन एडला ये जानते हुए भी कि ये मेरे पिताजी के फ्रेंड नहीं है, ये कोई रेजिमेंटल फ्रेंड नहीं है, इसके बावजूद भी वो उनके साथ बहुत अच्छे से बर्ताव करती है, एक, एक अच्छे मानव की तरह व्यवहार करती है, जिसकी वजह से वो जो पेडलर है वो बाद में बदल जाता है, वो अपनी गलती को सुधारता है और वो thank भी करता है, धन्यवाद करता है कि आपने मुझे इस दुनिया रूपी Rattrap में फंसने से बचा दिया। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि एडला के व्यवहार और आयरन मास्टर के व्यवहार में काफ़ी अंतर था, यानी आयरन मास्टर के व्यवहार की अपेक्षा एडला का जो व्यवहार था वो बहुत अच्छा था। तो इस तरह से आप जो है आंसर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, give a character sketch of Mister M Hamel on the basis of your study of the story The Last Lesson. The Last Lesson की स्टोरी के अकॉर्डिंग मिस्टर एम हेमल के कैरेक्टर के बारे में बताना है। तो मिस्टर एम हेमल कौन थे? मिस्टर एम, एम हेमल जो है वो फ्रेंच लैंग्वेज के एक टीचर थे, जिन्होंने 40 इयर्स तक, 40 वर्ष तक उन्हें फैथफुली तरीके से उन्होंने टीचिंग किया हुआ था और वो अपने देश के प्रति, अपने देश के लोगों के प्रति काफ़ी अच्छा व्यवहार रखते थे। वो एक स्ट्रिक्ट टीचर थे जो कि अनुशासन में ही रहते थे और बच्चों को भी अनुशासित करने की कोशिश करते थे।
और इसके अलावा वो बच्चों को होमवर्क भी देते थे। हालांकि बच्चे जो है अपना होमवर्क नहीं करते थे, लेकिन वो एक बहुत अच्छे टीचर थे। वो अपने देश के प्रति, अपने देश की भाषा के प्रति सम्मान रखते थे। इसीलिए उन्होंने लास्ट में ब्लैक बोर्ड में लिखा था वाइव ला फ्रांस, यानी long live France, it means France अमर रहे। तो ये सारी चीज़ें दिखाती है कि वो एक देशभक्त थे। तो हमारा जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा 80 वर्ड्स में। Now let's see the next question, give the character sketch of French the little boy. यहाँ पे पूछा जा रहा है लिटिल बॉय फ्रेंच के बारे में बताना, उनके कैरेक्टर के बारे में। तो फ्रेंच जो है एक स्टूडेंट था, एक छोटा सा लड़का था, नन्हा सा, जिसे पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन बाहरी जो चीज़ें हैं, बाहरी वातावरण है, खेल कूद है, इन सारी चीज़ों में उसका काफ़ी, उसकी काफ़ी रुचि थी। तो इस तरह से वो जो लड़का है, जब उसको होमवर्क मिलता है, जब टीचर के द्वारा, मिस्टर एम हेमल के द्वारा कि उसे कहा जाता है कि तुम पार्टिसिपल्स के रूल को पढ़ करके आओ, लेकिन वो अपना होमवर्क बिल्कुल भी नहीं करता है। इट मीन्स उसे पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल भी मन नहीं करता है। और वो ऐसी फैमिली से बिलोंग करता है जिनकी फैमिली पढ़े लिखे नहीं थे, यानी अनएजुकेटेड थे, जिसकी वजह से वो भी ध्यान नहीं देते थे। लेकिन जब उसे पता चलता है, उस लड़के को जब पता चलता है कि इसके जो टीचर है मिस्टर एम हेमल, वो जाने वाले हैं और उसे फ्रेंच भाषा की जगह पे कोई दूसरी भाषा यानी जर्मन भाषा पढ़ाई जाने वाली है, तब ऐसी कंडीशन में उसका जो व्यवहार होता है वो एकदम बदल जाता है। वो अपने टीचर के प्रति रिस्पेक्ट दिखाना स्टार्ट कर देता है, अपनी भाषा के प्रति, अपने देश के प्रति रिस्पेक्ट दिखाना स्टार्ट कर देता है। क्यों? जब कोई चीज़ हमसे दूर जाने लग जाती है ना, तो हम उसकी कदर करना स्टार्ट कर देते हैं और यही चीज़ उसके साथ होती है। तो हमारा जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा 80 वर्ड्स में लिटिल फ्रेंच के बारे में, और ये आपके प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, ठीक है। तो इसको अच्छे से आप प्रिपेयर करिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what is the theme of the lesson The Last Lesson. तो The Last Lesson का थीम क्या है? तो इसका जो थीम है वो ये है कि जब दो देशों के बीच में युद्ध होता है, लड़ाई होती है, तो वहाँ के लोगों पर इसका क्या इफेक्ट पड़ता है, वहाँ के जो सामान्य लोग हैं, वहाँ के टीचर्स हैं, वहाँ के स्टूडेंट्स हैं, उन पर क्या इफेक्ट पड़ता है, वहाँ की जो भाषा है उन पर क्या इफेक्ट होता है, इफेक्ट होता है, इन सारी चीज़ों को The Last Lesson के द्वारा बताया गया है। तो इन्हीं चीज़ों को आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं, जिसमें आपको बताना होगा कि कैसे और किस तरह से क्या क्या इफेक्ट पड़ता है। तो इसका जो थीम है, इसका जो सब्जेक्ट है, विषय है, वो क्या है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है justify the title The Last Lesson. The Last Lesson जो टाइटल है उसको जस्टिफाई करिए। तो The Last Lesson जो है वो हमारे फर्स्ट लेसन में है, लेकिन इसका नाम The Last Lesson इसलिए पड़ा है क्योंकि मिस्टर एम हेमल जो कि फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर है और वो फ्रेंच भाषा पढ़ा रहे होते हैं, लेकिन बर्लिन से आदेश आता है कि अल्सेस एंड लॉरेंस के स्कूल्स में अब फ्रेंच भाषा की जगह पे जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। तो इस तरह से जो मिस्टर एम हेमल है उनकी फ्रेंच भाषा की वो अंतिम क्लास थी, लास्ट क्लास थी, और इसी वजह से इसका नाम पड़ा The Last Lesson. ठीक है, तो इसीलिए इसी इसका जो आंसर होगा वो आप इस तरह से लिख सकते हैं। और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, draw the similarities you see in Sahib and Mukesh.
यहाँ पे पूछा जा रहा है कि साहेब एंड मुकेश में क्या चीज़ें हैं जो सिमिलरिटीज़ हैं। तो साहिब एंड मुकेश दोनों की यदि हम बात करें तो जो दोनों बच्चे हैं वो काफ़ी गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं, दोनों अनएजुकेटेड है, दोनों की फैमिली अनएजुकेटेड है एंड दोनों ही चाइल्ड लेबरर्स है, यानी दोनों ही बाल मजदूर है और दोनों बहुत ही कम एज में, जिस एज में दोनों बच्चों को पढ़ाई करनी चाहिए, जहाँ पे उन्हें केयर की आवश्यकता है, लव की आवश्यकता है, ऐसी एज में दोनों जो है काम पे लगे हुए हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं। तो दोनों में काफ़ी सिमिलरिटीज़ है। और जो साहेब नाम का लड़का है वो कहाँ काम करता है? साहेब नाम का जो लड़का है वो रैग पिकिंग का काम करता है और उसके बाद वो टी स्टॉल में भी काम करना स्टार्ट कर देता है। और यदि हम बात करें मुकेश की, तो मुकेश जो है वो बैंगल मेकिंग का काम करता है, चूड़ी निर्माण करता है, भट्टियों के बीच में इतनी गर्मी में वो काम करता है। तो दोनों जो है बाल श्रमिक है, दोनों एक ही सिचुएशन में है। एक जो साहेब नाम का लड़का है वो टेनिस खेलना चाहता है, टेनिस सीखना चाहता है, और मुकेश नाम का जो लड़का है वो ड्राइविंग सीखना चाहता है, मैकेनिक बनना चाहता है, स्वयं का मास्टर बनना चाहता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो सिमिलरिटीज़ हैं इन दोनों में। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए कि दोनों में अंतर क्या है, दोनों में कॉन्ट्रास्ट क्या चीज़ है, तो आपको बताना होगा कि जो साहेब है और मुकेश है, दोनों की जो सोच है, दोनों में थोड़ा सा अंतर ये आता है कि जो साहेब नाम का लड़का है वो गिव अप कर देता है, या यानी कि वो अपनी लाइफ से हार मान जाता है, वो दूसरों की गुलामी करना स्टार्ट कर देता है। गुलामी इट मीन्स दूसरों के अंडर में काम करना वो स्टार्ट कर देता है, वो स्वयं का मास्टर नहीं बनना चाहता। लेकिन मुकेश जो है वो गिव अप नहीं करता है, उनका कहना है कि वो स्वयं का मास्टर बनेगा, वो स्वयं का मालिक बनेगा। तो ये है कॉन्ट्रास्ट। तो इन चीज़ों को आप याद रखिए और एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आते ही हैं तो आप अच्छे से तैयार करिए। और लिखने का तरीका मैंने बता दिया है कि आपको याद रखना है कि यदि छः नंबर का क्वेश्चन आपको बनाना है तो आपको रट करके नहीं जाना है, समझ करके जाना है, ताकि आप अच्छे से लिख सको। और 80 वर्ड्स में आपको लिखने हैं, लगभग 80 वर्ड्स में। एंड पैराग्राफ चेंज करके जरूर लिखिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिले और ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगे। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो लेक्चर काफ़ी अच्छे से पसंद आया होगा। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।